नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने ही प्रिय चैनल prachin gyan में। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम आपको सरसों के उन महाटोटके, उन उपायों के बारे में बताने जा रहे हैं जो आपके जीवन की हर तरीके की परेशानी को खत्म कर देगी। आपके जीवन में पहले धन आ रहा था, परंतु धन आते आते बंद हो गया। आप नौकरी की तैयारी कर रहे थे, परंतु आपकी नौकरी नहीं लग रही थी। आप नौकरी कर रहे थे, आपका प्रमोशन नहीं हो रहा था। आपके घर का वातावरण अच्छा नहीं रहता है। आपके घर में किसी को ऐसा रोग लग गया है जो ठीक हो ही नहीं रहा है, उसके लिए आप कई बार इलाज करा चुके हैं, कई लोगों को दिखा चुके हैं। तो दोस्तों, सरसों के इस्तेमाल से आप इन तरीके की हर समस्याओं से छुट्टी पा सकते हैं। सरसों दो प्रकार की होती हैं, पीली सरसों, काली सरसों। पीली सरसों का इस्तेमाल होता है धन उपाय के लिए। धन संबंधित जितनी भी परेशानी होती है वो पीली सरसों से ठीक हो जाती है। मान लीजिए आपके पास धन नहीं आ रहा है, पीली सरसों का उपाय आपने उस दिन कर लिया जो आपको हम बताने आ रहे हैं, निश्चित रूप से माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में धन का आगमन भी होगा और जो धन आएगा वो टिकेगा भी। दूसरी तरफ काली सरसों का जो इस्तेमाल है वो तांत्रिक विद्याओं के लिए किया जाता है। कहने का तात्पर्य यह है, मान लीजिए आपके घर का वातावरण अच्छा नहीं रहता है, आपके घर में किसी को बीमारी लग गई जो ठीक नहीं हो रही है, आपके दुश्मन आपके पीछे पड़े हुए हैं, तो आपको काली सरसों का इस्तेमाल करना होगा। आपके दुश्मन आपके सामने घुटने टेक देंगे, आपके घर का वातावरण अच्छा हो जाएगा और आपके घर में किसी को अगर बीमारी लगी हुई है वो ठीक हो जाएगी। बस आपको ठीक तरीके की साधना ठीक दिन पर करनी है। दोस्तों, यकीन मानिए, सरसों का उपाय एक ऐसा उपाय है जो कभी खाली जाता ही नहीं है। बस आपको सही दिन चुनना है, सही क्रिया चुननी है और धैर्य विश्वास के साथ इन टोटकों को, इन उपायों को करना है। अगर आप भी चाहते हैं दोस्तों कि माता लक्ष्मी जी का आपको आशीर्वाद मिले, माता लक्ष्मी जी की आप पर आपके परिवार पर कृपा बनी रहे, तो सबसे पहले तो कमेंट बॉक्स में लिख दें जय मां लक्ष्मी। और अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं किया है तो वीडियो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, ये जितने भी आपको हम उपाय बताने आ रहे हैं ये वास्तुशास्त्र से बताने आ रहे हैं। इन उपायों को अगर सही दिन पर सही तरीके से आप अगर करते हैं, निश्चित रूप से आपको हर उपाय का परिणाम मिलेगा और बहुत सकारात्मक परिणाम मिलेगा। आपको बस ये ध्यान देना है दोस्तों, ये जो भी उपाय आप कर रहे हैं इनकी साधना गलत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि हमारे तांत्रिक शास्त्रों में एक बात कही गई है, या तो आप पूजा मत कीजिए, लेकिन अगर आप पूजा कर रहे हैं तो पूजा को सही तरीके से कीजिए, उसमें किसी भी तरीके की गड़बड़ मत कीजिएगा, वरना आपको देवताओं का क्रोध झेलना पड़ सकता है। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपके जीवन में धन का आगमन शुरू हो जाए, आपको नौकरी की प्राप्ति हो जाए, आप नौकरी कर रहे हैं आपको प्रमोशन मिल जाए, आपके घर का वातावरण बहुत अच्छा हो जाए, तो इस वीडियो को लास्ट तक, अंत तक देखिएगा। एक एक उपाय को किसी कॉपी में लिख लीजिए और ध्यान से लिख लीजिए, क्योंकि जितने भी आपको उपाय बताए जाएंगे वह ऐसे उपाय हैं जिन उपायों को अगर आपने कर लिया तो निश्चित रूप से दोस्तों यकीन मानिए आपके घर की उन्नति होगी, आपके घर पर सुख समृद्धि का वास होगा, आपके घर का वातावरण बहुत अच्छा हो जाएगा, आपको नौकरी प्राप्ति, धन प्राप्ति, हर चीज़ मिलेगी। बस आपको उपाय ठीक तरीके से करना है। तो वीडियो की शुरुआत करते हैं, लेकिन अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं किया तो सबसे पहले तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए।
तो सबसे पहला जो उपाय हम आपको बताने आ रहे हैं वो है नकारात्मक शक्तियों को जड़ से ख़त्म करने का, निगेटिव एनर्जी को ख़त्म करने का। अब मान लीजिए आपके घर पर रोज़ लड़ाई झगड़ा होता है, मान लीजिए आपके घर का माहौल ऐसा हो गया कि लोग एक दूसरे को देखना पसंद नहीं करते हैं, मान लीजिए आपके घर का माहौल ऐसा हो गया है कि जो लोग वहाँ पर रह रहे हैं उनको ऐसा लग रहा है कि ये तो नर्क है। तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए? देखिए, इसका एक मुख्य कारण ये हो सकता है कि आपके घर पर किसी ना किसी रास्ते से नकारात्मक शक्ति आ गई है और वो वहाँ पर वास कर रही है। आपके अड़ोसी पड़ोसी, दोस्त या नातेदार ने आपके घर पर कोई काला जादू करा दिया है। तो एक बहुत सरल सा उपाय बताया गया है हमारे हिंदू पुराणों में, जिसको अगर आप कर लेते हैं तो आपके घर का वातावरण एक तरफ अच्छा हो जाएगा और घर से नकारात्मक शक्ति चली जाएगी। और एक बात ध्यान रखिएगा, जिस घर में नकारात्मक शक्तियाँ रहती हैं उस घर में माता लक्ष्मी जी वास करने नहीं आती हैं। तो आपको क्या करना है? देखिए, आपको सिर्फ ये करना है कि आपको शनिवार के दिन, ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये शनिवार का दिन है जो आपको उपाय करना है। शनिवार के दिन सूर्यास्त के बाद सिर्फ पूजा घर के सामने एक सरसों के तेल का दीपक जलाना है, उसमें गिन के सात सरसों काले रंग की डाल देनी है, इसका धुआं पूरे घर को दिखाना है। सिर्फ इतना करना है। ये जो आप उपाय करेंगे लगातार पाँच शनिवार आपको करना है। पाँच शनिवार किया गया यह उपाय आपके घर की नकारात्मक शक्तियों को जड़ से खत्म कर देगा, आपके घर के वातावरण को अच्छा कर देगा और आपके घर में सकारात्मक ऊर्जा का वास ला देगा। पहला उपाय हमने आपको बता दिया। दूसरा उपाय एक ऐसा उपाय है जिसको आप कर लेते हैं तो निश्चित रूप से आपका दुर्भाग्य आपके भाग्य में बदल जाएगा। लेकिन इस उपाय को करने के लिए आपको यह समझना होगा कि यह उपाय ऐसे किया जाता है कि यह उपाय लगातार चलेगा आपका पाँच मंगलवार। ध्यान रखिएगा, पाँच मंगलवार मतलब पाँच हफ्ते। पाँच हफ्ते आप तामसिक भोजन नहीं कर सकते हैं। तामसिक का मतलब ये होता है दोस्तों, आप नॉनवेज नहीं खा सकते हैं, दारू, मदिरा, पान, मसाला, गुटखा नहीं खा सकते हैं। लेकिन अगर आपने पाँच मंगलवार यह उपाय कर लिया, निश्चित रूप से आपका दुर्भाग्य भाग्य में बदल जाएगा। मान लीजिए आप कोई काम करने आते हैं, आपका काम हो नहीं पाता है। मान लीजिए आप थक चुके हैं बाधाओं से, परेशानियों से, अपने अनलकपन से, मतलब आपका जो लक है वो आपका साथ नहीं देता। लेकिन अगर आपने यह उपाय कर लिया तो निश्चित रूप से आपका लक भी आपका साथ देगा, आपके राहु केतु भी अच्छे हो जाएंगे और आपका दुर्भाग्य भाग्य बदल जाएगा। मिट्टी का आप लोग ने कोई भी कुल्लड़ देखा होगा, मिट्टी का आपने कोई भी बर्तन देखा होगा, जैसा आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। आपको गाय का सूखा गोबर लेकर आना है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, मंगलवार के दिन शाम के बाद, सूर्यास्त के बाद आपको गाय का गोबर सूखा लेकर आना। थोड़ा सा गोबर ले आइए, कुलचा जो कु-, कु-, कूले होते हैं गोबर गाय के, वो ले आइए थोड़ा सा, मिट्टी के बर्तन में रख दीजिए। शाम के वक्त सूर्यास्त के बाद नहाना है, धोना है आपको। उस मिट्टी के बर्तन में जहाँ पे आपने गाय के गोबर को रखा उसको जला दीजिए। उसमें पांच सरसों डाल करके अपने पीली सरसों डालिए और घर के मुख्य जो आपकी छत है वहाँ पे चले आइए, पूर्व दिशा में उसको रख दीजिए और उसको वहाँ पे जलने दीजिए। निश्चित रूप से दोस्तों आपका जो दुर्भाग्य होगा वो भाग्य में बदल जाएगा। आप अगर यह उपाय पांच मंगलवार कर लेते हैं, पांच मंगलवार आप तामसिक भोजन नहीं करते हैं और यह उपाय कर लेते हैं, हम आपको स्टैम्प पेपर पे हंड्रेड एंड वन परसेंट लिख के दे सकते हैं कि आपका दुर्भाग्य भाग्य बदल जाएगा। यह उपाय हमने आपको जो बताया है वास्तुशास्त्र से बताया है, इसलिए इस उपाय को कर लीजिए, आपका दुर्भाग्य भाग्य में बदल जाएगा। आप अपने जीवन में जो भी निर्णय लेंगे वो निर्णय आपके साथ देगा। अब मान लीजिए दोस्तों आपके घर में किसी को ऐसा रोग लग गया है जिसका आप इलाज करा करा के थक चुके हैं, लाखों रुपए खर्च कर चुके हैं, लेकिन वो ठीक ही नहीं हो रहा है। तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए? एक बहुत सरल सा उपाय बताया गया है।
वास्तुशास्त्र में। ऐसे में आपको यह करना है, आपको शनिवार के दिन, ध्यान रखिएगा दोस्तों, शनिवार के दिन आपको सूर्यास्त के बाद पाँच काली सरसों लेनी है। ध्यान रखिएगा, यहाँ पर काली सरसों का आपको इस्तेमाल करना है। जिस व्यक्ति को भी रोग लगा है, उस व्यक्ति के सर से बाईं ओर से दाईं ओर आपको सात बार घुमाना है। पाँच काली मिर्च को बाईं ओर से दाईं ओर उस रोगी के ऊपर से घुमाना है। फिर आपको वह सरसों ले जाकर के घर के मुख्य द्वार के सामने पड़ने वाली सड़क के दूसरी तरफ़ फेंक देना है। यह क्रिया लगातार आपकी तीन शनिवार चलेगी। और यकीन मानिए दोस्तों, अगर कोई व्यक्ति ऐसे रोग की वजह से परेशान होगा जो काले जादू, काले बंधन, इन सब चीज़ों की वजह से थी तो वह हमेशा के लिए रोग चला जाएगा। तीन उपाय हम आपको बता चुके हैं। चौथा उपाय आपको बताएँ, उससे पहले आपसे निवेदन था कि अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट बॉक्स में जय शनि महाराज, जय महालक्ष्मी लिख दीजिएगा। चौथा उपाय है दोस्तों, नौकरी प्राप्ति के लिए। देखिए, यह एक ऐसा उपाय है जिसको आपने कर लिया तो निश्चित रूप से आपकी नौकरी लग जाएगी। देखिए, हम ये नहीं कह रहे हैं कि आप नौकरी की तैयारी नहीं कर रहे थे, आपकी नौकरी लग जाएगी। हम ये कह रहे हैं कि अगर आप मेहनत कर रहे थे, परिश्रम कर रहे थे, नौकरी नहीं लग रही थी, तब आपकी नौकरी लग जाएगी। तो ये उपाय बहुत आसान सा उपाय है। यह उपाय जो आपको करना है दोस्तों, यह उपाय आपको करना होगा रविवार के दिन। रविवार का दिन सूर्य भगवान का दिन होता है। यह दिन में उपाय किया जाता है। यह उपाय अगर आप कर लेते हैं, निश्चित रूप से आपकी नौकरी लगेगी ही लगेगी। बहुत आसान सा उपाय है दोस्तों। आपको सुबह उठना है, नहाना है, धोना है। आपको नहाने धोने के बाद पूजा घर के सामने हाथ जोड़ना है, वहाँ से पीली सरसों उठानी है। ध्यान रखिएगा, पीली सरसों उठानी है बाएँ हाथ में और अपने घर से ग्यारह रोटी उठानी है दाएँ हाथ में। पीली सरसों उठानी है आपको बाएँ हाथ में, दाएँ हाथ में उठानी है ग्यारह रोटियाँ और घर के बाहर निकलना है, किसी भी गाय को ग्यारह रोटियाँ खिला देनी है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, ग्यारह रोटियाँ गाय को खिलाएँगे, पीली सरसों आपके हाथ में रहना चाहिए। गाय के कुबड़ को हल्का सा छू लेना आपको, घर वापस चले आना है। इसे पीली सरसों को उसी कमरे में रख देना है आपको, जिस कमरे में आप लोग पढ़ाई करते हैं। आप जब पीली सरसों रखेंगे, आपको किसी पीली पोटली में मौली धागे से बाँध करके रखना है। यह उपाय अगर आप लोग पाँच रविवार लगातार कर लेते हैं, निश्चित रूप से दोस्तों, अगर आपका दुर्भाग्य आपके पीछे पड़ा हुआ था या मान लीजिए आप लोग मेहनत कर रहे थे, परिश्रम कर रहे थे, आपकी नौकरी नहीं लग पा रही थी, आपकी नौकरी लगना तय है। या एक बार आप उपाय करके जरूर देखिए दोस्तों, सिर्फ पाँच रविवार की बात है, आपकी नौकरी जरूर लग जाएगी। पांचवा और आखिरी उपाय है दोस्तों, धन प्राप्ति का उपाय। मतलब मान लीजिए आपके जीवन में धन आना बंद हो गया था, आपके पास धन नहीं आ रहा था, यह उपाय अगर आप कर लेते हैं पीली सरसों का, तो आपका धन भी आएगा और धन टिकेगा भी। यह उपाय आपको लगातार करना है ग्यारह शुक्रवार। बहुत ध्यान दीजिएगा दोस्तों, ग्यारह शुक्रवार आपको यह उपाय करना है। शुक्रवार का दिन इसलिए हमने बताया आपको क्योंकि शुक्रवार का दिन माता लक्ष्मी जी का दिन होता है, धन की देवी माता लक्ष्मी जी का वो दिन होता है जिस दिन की गई पूजा साधना खाली जाती नहीं है और माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में धन आना शुरू हो जाता है। अब ध्यान रखिएगा, ग्यारह शुक्रवार यह जो उपाय आप करेंगे, इन ग्यारह हफ्तों में आप तामसिक भोजन नहीं कर सकते हैं। तामसिक का मतलब है नॉनवेज, दारू, मदिरा, सिगरेट, गुटखा, पान मसाला, इन सब का आप सेवन नहीं कर सकते हैं। अगर आपने ग्यारह शुक्रवार यह कर लिया तो निश्चित रूप से अगर आप कंगाल हैं तो आप मालामाल हो जाएँगे, आप रोडपति हैं तो करोड़पति हो जाएँगे। लेकिन यह उपाय ग्यारह हफ्ते आपको करना है और ग्यारह हफ्ते आप तामसिक भोजन नहीं कर सकते हैं। तो ये शुक्रवार के दिन आपको उपाय चालू करना है। पहले शुक्रवार को बस आपको यह करना है दोस्तों कि आप लोगों को एक पीला बैग लेना है, पीले कलर का बैग लेना है, उसमें आ, शाम के वक्त आपके घर पे पूजा घर में अगर माता लक्ष्मी जी की कला चित्र है तो बहुत अच्छी बात है, वरना आप लोग कला चित्र ले आइए या कोई मूर्ति ले आइए। पीतल की मूर्ति लाते हैं तो बहुत ही शुभ है। माता लक्ष्मी जी की मूर्ति के सामने आपको हाथ जोड़ना है, दो सरसों लेकर अपने हाथ में हाथ जोड़ना है और माता लक्ष्मी जी का बीज मंत्र बोलना है जो है इस प्रकार से, ओम श्रीम श्रीय नमा। हम फिर से रिपीट कर देना दोस्तों, ओम श्रीम श्रीय नमा। इस दो काली मिर्च को आपको किसी भी पीले बैग में रख के अपने तिजोरी में, अलमारी में जहाँ पैसा रखते हैं वहाँ पर रख देना है। ग्यारह शुक्रवार यही क्रिया आपको करनी है और ये जो मंत्रों का आप जाप करेंगे एक हज़ार एक बार करेंगे। आपकी जो पीली सरसों है वो जब बाईस हो जाएंगे, मतलब ग्यारह शुक्रवार बीत जाएंगे, तो इस पीली सरसों को उठा करके बहती नदी में बहा देना है। बस आपको इतना करना है दोस्तों, आपके घर पर जो धन नहीं आ रहा था वो धन आना शुरू हो जाएगा। माता लक्ष्मी जी आपके घर पर वास करने आएंगी। माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में इतना धन आएगा जिसकी आपने कभी कल्पना नहीं की होगी। दोस्तों आज जितने भी पीले सरसों, काले सरसों के हमने आपको उपाय बताए हैं वो आपके जीवन काल में कई परेशानियों को जड़ से खत्म कर सकते हैं। इसलिए दोस्तों अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं किया है, वीडियो लाइक करके कमेंट बॉक्स में लिख दें जय माँ लक्ष्मी, जय शनि महाराज जी की।